Leaf Hydroponic Farms में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे ऑर्गेनिक और Hydroponic, इन दोनों में क्या अंतर है, कौन सा बढ़िया है, कौन सा लीगल है, किस देश ने क्या कहा है इसके बारे में। सबसे पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि Hydroponic और ऑर्गेनिक दोनों अलग-अलग प्रोडक्ट हैं। ऑर्गेनिक एक कानून है, एक विधि है जिसके बारे में लिखा गया है कि किसको ऑर्गेनिक कहा जाएगा, किसके ऊपर स्प्रे नहीं होगा, कितनी दूर तक स्प्रे नहीं होगा, खेत कहां पर होगा, क्या डालेंगे आप, ये सारा उसमें लिखा हुआ है। और Hydroponic जो खेती है वो बिना मिट्टी के खेती है, जो पानी में भी की जाती है और जो कोकोपीट और अन्य सबस्ट्रेट में भी की जाती है। अब देखिए, मैं आपको एक छोटी सी उदाहरण देता हूं कि आप घर में एक मिर्ची का पौधा लगा लें और उस मिर्ची के पौधे को रोज शक्कर वाला पानी दें या गुड़ वाला पानी दें तो वह मिर्ची कभी मीठी नहीं होगी। पौधा जो है वो जमीन से वो लेता है जो इसको लेना है, जो नहीं लेना है वो नहीं लेता है, चाहे आप देते ही रहें। इसीलिए एक ही धरती में, एक ही जमीन में साथ साथ आप केला लगा लें, अमरूद लगा लें, संतरा लगा लें, नींबू लगा लें, आम लगा लें, जामुन लगा लें, सबका जो है अलग-अलग अपना स्वाद होता है। यहां से हम ये कह सकते हैं कि पौधा मिट्टी से सिर्फ जरूरी तत्व लेता है और उन तत्वों को अपने तरीके से बदलकर फ्रूट में या पत्तों में स्टोर करता है। तो ऑर्गेनिक जिसे कहते हैं आप, उसमें आप फार्म यार्ड मैन्योर डालते हैं, जिसे रूढ़ी की खाद कहते हैं या देसी खाद कहते हैं। और Hydroponic में आप पानी में घुले हुए न्यूट्रिएंट जो है वो डालते हैं। पौधा ज़मीन से कैल्शियम लेता है, नाइट्रेट लेता है, पोटाशियम लेता है, मैग्नीशियम लेता है। अब वो magnesium, potassium, nitrate, ammonia, calcium ये आप कैसे देते हैं, इस पे कोई निर्भर नहीं करता है। आप उसको रूढ़ी की खाद से भी दे सकते हैं, आप उसको कैल्शियम नाइट्रेट के तौर पर, अमोनियम नाइट्रेट के तौर पर, पोटाशियम नाइट्रेट के तौर पर, मैग्नीशियम सल्फेट के तौर पर भी दे सकते हैं। दोनों में कोई अंतर नहीं है। जो पौधा तत्व ज़मीन से लेता है, ये कोई ऐसा नहीं है कि जो ज़मीन में डालोगे वो चला जाएगा अंदर पौधे के। पौधा का जो एब्जॉर्प्शन है, जो पौधा ज़मीन से खाद लेता है, वो पौधा जानता है कि मैंने क्या लेना है, आपकी मर्जी से नहीं चलता है। तो आप चाहे पौधे को नाइट्रेट दें रूड़ी की खाद से या देसी खाद से या गोमूत्र से अमोनिया दें, या आप अमोनियम नाइट्रेट दें और कैल्शियम नाइट्रेट दें, क्योंकि पौधा नाइट्रोजन जो है वो अमोनिया में भी लेता है और नाइट्रेट में भी लेता है। तो इसलिए ये कह देना कि पौधे को आप केमिकल देते हो, तो दोस्तों केमिकल तो आपकी रूढ़ी की खाद में भी होते हैं जो पौधा लेता है, और वही केमिकल होते हैं जो हम देते हैं। आप हैरान हो जाएँगे, जो आपकी एस्प्रिन दवाई है, ये भी एक सेलिक्स नाम के पौधे से निकाली गई थी। आपकी कुनीन जो है, ये भी एक पौधे से निकाली गई थी। लेकिन आजकल आपको जो कुनीन मिलती है, वो जो पौधे से निकाली गई कुनीन है उससे कहीं बेहतर है। आपकी शुगर है, जिसे चीनी कहते हैं, शक्कर कहते हैं, वो गन्ने से भी बनती है और चुकंदर से भी बनती है। दोनों चीनियों में आप अंतर नहीं बता सकते, क्योंकि चीनी का फार्मूला चीनी का फार्मूला है। इसी तरीके से नाइट्रेट नाइट्रेट है, अमोनिया अमोनिया है, और दोनों किस्म की नाइट्रोजन जो है, या पौधा रूड़ी की खाद से ले, या पौधा देसी खाद से ले, और या फिर पौधा आपका कैल्शियम नाइट्रेट और अमोनियम सल्फेट से अमोनिया और नाइट्रेट ले, इसमें कोई अंतर नहीं है। तो फिर क्या बात है? मैं आपको छोटी सी उदाहरण देता हूं। मारुति कार जो है, ये बीएमडब्ल्यू नहीं है, ये मर्सिडीज नहीं है, लेकिन बीएमडब्ल्यू और मर्सिडीज दोनों कारें मारुति से बेहतर कारें हैं और महंगी हैं।
इसी तरीके से हाइड्रो Hydroponic प्रोडक्ट जो है आपका खेती का जो है, वो हो सकता है ऑर्गेनिक ना हो, डेफिनेशन है क्योंकि उसके लिए, लेकिन वो ऑर्गेनिक से कहीं बेहतर है। इसकी मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। अगर आप ऑर्गेनिक तरीके से बंद गोभी उगाते हैं तो उसमें टेप वर्म के सिस्ट जो हैं वो हो सकते हैं, और भारत में टेप वर्म के सिस्ट जो हैं वो बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को परेशान कर रहे हैं। यहाँ तक कि हमारा जो टेनिस का प्लेयर है लिएंडर पियास, उसके दिमाग में भी ये लॉज हो गया था टेप वर्म का सिस्ट। मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ, लेटस लेके आए बाजार से, बाप बेटी दोनों, और दोनों को डॉग टेप वर्म सिस्ट जो है उनके दिमाग में हो गया। पहले बेटी को हुआ, फिर उसके फादर को हुआ। लेकिन Hydroponic में ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपकी कैबेज हाइड्रोपोनिकली ग्रोन है, चाहे वो सबस्ट्रेट में ग्रोन है, चाहे वो एनएफटी में ग्रोन है या डीएफटी में ग्रोन है, उसमें कभी भी डॉग का सिस्ट जो है टेप वर्म का वो नहीं आ सकता। उसका कारण ये है कि जो टेप वर्म के सिस्ट हैं उनके अंडे जो हैं वो आपकी रूढ़ी की खाद में ही मिलते हैं, वरना वो नहीं आ सकते। तो इस तरीके से Hydroponic जो है वो कहीं सुपीरियर है और कहीं बेहतर है ऑर्गेनिक से, लेकिन ऑर्गेनिक नहीं है। यही बस नहीं, एक अमेरिका में बोर्ड है जो किसी पदार्थ को ऑर्गेनिक और नॉन ऑर्गेनिक डिक्लेयर करता है। अभी हाल ही में उस बोर्ड ने Hydroponic प्रोडक्ट्स जितने भी हैं खेती के, उनको सबको ऑर्गेनिक का दर्जा दे दिया है। यहाँ तक कि एक जज ने जजमेंट देते समय यह लिखा है कि मैंने बहुत सारे Hydroponic फार्म देखे हैं और कई Hydroponic फार्म जो हैं वो कईयों के ड्राइंग रूम से भी ज़्यादा साफ सुथरे हैं। तो आप कैसे कह सकते हैं कि ये ऑर्गेनिक नहीं है? हाँ, इसमें एक बात है कि सरफेस कंटेमिनेशन जो है, जो आप स्प्रे करते हैं, कई बार उसका रेजिड्यू जो है वो रह जाता है। लेकिन आजकल बहुत सारे ऐसे स्प्रे मिल गए हैं, कीटनाशक भी और फंगीसाइड भी, जो कि ऑर्गेनिक के ऊपर भी आप स्प्रे कर सकते हैं। दूसरी बात जो है, जितने पौधे आप एनएफटी में लगाते हैं सलाद के, वो सारे के सारे आप 45 दिन में काट लेते हैं। उनके ऊपर बहुत कम बीमारियाँ आती हैं और बिना स्प्रे के वो जो है आपके घर पहुँच जाते हैं। तो इसलिए ये कहना कि Hydroponic ऑर्गेनिक नहीं है, ये मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। हम भी यहाँ पर मूव करेंगे कि जैसे अमेरिका में Hydroponic को ऑर्गेनिक का दर्जा दे दिया गया है, हमारे देश भारत में भी Hydroponic का ऑर्गेनिक का दर्जा दे दिया जाए। सबसे बड़ी बात है, पीएयू के एक प्रोफेसर ने कहा था कि जो भी आप खा रहे हैं वो खाने के योग्य होना चाहिए।
वो कहाँ से आता है, ये आपको बहुत ज़रूरी है। और Hydroponic में हर एक चीज़ जो पैदा की जाती है वो कहीं कहीं बेहतर है जो कि कुदरती तौर पे बाहर आप जो है उसको ग्रो करते हैं। इसलिए दोस्तों, जो Hydroponic प्रोडक्ट हैं उनको आप ये कह के मत छोड़िए कि ये ऑर्गेनिक नहीं है। वो ऑर्गेनिक से सुपीरियर हैं, लेकिन डेफिनेशन के मुताबिक ऑर्गेनिक नहीं है। सो इसलिए आप इन चीज़ों के ऊपर कभी मत जाइए। Hydroponic प्रोडक्ट को कभी आके देखिए हम कैसे उगाते हैं, कैसे तोड़ते हैं, कैसे पैक करते हैं। फिर आप अपना मन बनाइए कि क्या Hydroponic किसी ऑर्गेनिक से कम है। तो मेरे हिसाब से साइंटिफिकली स्पीकिंग Hydroponic किसी भी ऑर्गेनिक से कम नहीं है, लेकिन एक लीगल डेफिनेशन है। वो लीगल डेफिनेशन जो है उसको भारत में भी कोशिश करते हैं कि हम मूव करेंगे कि उसको अमेंड किया जाए। ऐसे ही हम बहुत सारी वीडियो जो है आपको डालते रहेंगे Hydroponic के बारे में। और अगर आपको हमारा वीडियो जो है वो पसंद आता है तो इसको लाइक करना मत भूलिए, शेयर करना मत भूलिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आपको जब भी हम नया वीडियो डालेंगे आपको नोटिफिकेशन आती रहे। इन्हीं शब्दों के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद सबका, नमस्कार।